ब्रत का सबसे पहला नियम एकादशी ब्रत का सबसे पहला नियम है कि आप जिस दिन ब्रत करो उसके एक दिन पहले भक्ति का संचार इस धरदय में कर लीजिए जिस दिन आप ब्रत करो जैसे एकादशी का ब्रत कर रहे हो तो दश्मी के दिन कि शाम का समय जब आवे रात्री जब होने लगे शाम का समय आवे और रात्री का आप जब भोजन गरन करो तो उस भोजन में कोई ऐसा पदार्थ ग्रण मत करिए जिस पदार्थ के कारण आपकी एकादशी बिगड़ जा एकादशी का दूसरा नियम बहुत ध्यान से सुनियेगा जिस दिन आपकी एकादशी का भरत हो उस दिन प्रयास करिएगा कि अपने हाथ से किसी भी ब्रक्च की कोई पती तूटे ना अपने हाथ से किसी भी व्रक्ष की पोधे की किसी भी व्रक्ष की पत्ती अपने हाथ से ना तूटे बहुत ध्यान दीजेगा मारज एका दशी का ये दूसरा नियम है कि अपने हाथ से सीवी पोधे की किजी व्रक्ष की कि किनी डाली की कोई इसको कोई पत्ती ना तोटे इसका प्रयास करिए यहां पर तीसरे नमबर का जो चोँने हैं अब सबसे का नियम बताया उसमें वर्णन किया एकाद शीरिया के दिन अगर आप आप अब्रत है तो आप भूल वश्वी डब्बे में रखी हुई रोटी गाय को ना देते हुए कुछ थोड़ा सा फल फलहार कोई केला कोई सेब जो आप खाते हो अंगूर पपीता जो आप गृण कर रहे हो उसका थोड़ा सा भाग आप गाय को प्रदान करूए अयह है हुए है ह Academic कि अ Randi को दीजियर अंकर प्रोंटी ही दीयत डबब मैंसे निकाले के लिए गाया रोटी देना। देव म मना नहीं बाकि दिनक्त आपके बेटे से तो रो्कित पर आप अपने हाथों से आपका ढ़ות है तो फ्रार आप कर रहे हो तो पलार का इतन घॉमाते को दीजिए पांच्वा वर्णन किया चतुर्त भावों में बन सके जितना एका दशी के दिन भगवान का ओम नमो भगवते वासुदेवाय का जाप करें यह अपने गुरु मंत्र का स्मर्ण करें जाई जो मंत्र आपके हिर्दय में समाहित हो श्री शिवाये नमस्तु ब्यम ओम नमस्षिवाये राम कृष्ण शिव जो मन पड़े उसका भजन करें पर दिल से करें जितनी देर करते वने उत्ता देर करें माला पकड़ने की विजरुवत नहीं की माला पकड़के बटतों तो घटकी जिब्या से जपलोनी जीजी वही उत्ता में पूरा हो जाए वही पाच्वा नियम कहा जिस दिन आपका ब्रत रहे किसी निंदक से बात ना करें निंदक जानते हो भ हो जात वाई अधा ने और धूज के दिन दिवा लीकिंजो भीदोज होती है थैसों दो जातल होती है हमें एसा अगोवण 2घ ना थे और पासमें एक क्छुगल खोर भी बना है और चुगल ख्योबशा दर आंसा पत्था अब तुमारे उदर रखे कि कों न य्लिदक हमे चोर भी बनाए उसके उपर बाटा रहा है कि कथा वर्णन कर रही है निंदक से बात ना करें मानलो किसी ने आकर आपको निंदा कर वी दी तो तुरंत सूरी नराइन भगवान का दर्शन करें और तीन बार उनका दर्शन करकर नेप्रबंद करें तब जाकर वो निंदा जो अ लेगी तब जाकर एकादसी का बढ़त लगेगा पहले तो प्रियास करो अगर जो निंदा करने आता है ना तुसको उस दिन एकादसी वाले दिन दर्वाजे पर लिख दो कि चुगल चोड़ कि फिर कहा जीव की हत्या ना करें अगला नियम है अपने द्वारा जीव की हत्य प्रियास करना किसी को कश्ट ना अठारा नियम में से एक नियम और प्रियास करिएगा एकादसी जब भी वी करें तो दो दसी से जूड़ी हुई करें दसमी से जूड़ी हुई एकादसी कम करें जो वैश्नवों की एकादसी कौन सी होती है जो एकादसी एकादसी दो दसी स कि शूदियों कि दसमीं से नहीं दसमीं से जूड़ी हुई एकादसी व्रत कहलाती है और णांसी से फिर अगला वर्णन किया गया महराज सास्त्र करता है अगला वर्णन जो किया गया उसमें बताया प्रयास करें जिस दिन एका दशी हो उस दिन घर में बुआरी जाडू आधिक जो लगती है वो दूसरा लगा ले क्यों उसका वर्णन है अगर आप गुवारी लगाएंगे जाडू लगाएंगे पहुचा लगाएंगे तो हो सकता है कोई जीव आपके हाद के द्वारा मत जाए अब एक बार यह कथा हमने कासी में केदी थी आगरोगे सारे व्रतों में केवल एक व्रत ऐसा होता है एक अदशी का जिसका उद्ध्यापन पहली एक अदशी पर भी कर सकते हो सारे उद्ध्यापन में केवल एक उद्ध्यापन ऐसा होता है सारे व्रतों में एक व्रत का उद्ध्यापन ऐसा होता है वह एक अदशी का यह जरूरी नहीं कि 26 पूरी होगी तभी तुम करोगे या तो पहली में कर लो या फिर 26 पूरी हो तब कर उद्ध्यापन अग तुम तो पहली पर करने से क्या फल मिलेगा तो एकादशी की नियम अबली करती है अगर मान लो आपने पहली एकादशी पर भी उध्यापन कर लिया इसके बाद में जितनी एकादसी करोगे वो सारी तुमारे खाते में जुड़ती जाईगी मतलब बेंक में खाता खोल ठीक है खाता अब जितना कमाता जाओगा उसमें डालते जाओ जितनी कमाई करके लाओगे उसमें जमां करते जाओ एकादशी एक बार उध्यापन पहले में भी हो गया तो बाकी का पुन्य तुमारे खाते में आजाए उसका पुन्य एका दशी का उद्ध्यापन बड़े महिने में माग शुक्ल एका दशी के दिन माग का महिना हो शुक्ल पक्च की जम के बोली है एका दशी हो परियास करना कि आप उद्ध्यापन करें भले 5, 10, 11, 12 जित्ती एका दशी हो जाए, 26 जयादा अच्छी है तो आप करें तो माग महिने की शुक्ल पक्ष की एका दशी के दें आप उद्ध्यापन हो यह अए गण के high quality me Si the bade महीने के अंतरगर जो थ्या पन हा चातुरमाश के ऐंतरगर तो ध्यापन को जब भॉट भ्यान दीजिस लो यो सावन भादो कुवार कार्तिक जो चार महीना होते हैं भगवान के सयन करने के इसके अंतरगत एकादशी का उध्यापन नहीं होता और इसके अंतरगत उध्यापन करना भी नहीं चाहिए एकादशी करने का उध्यापन आग महीने की शुक्ल पक्षकी एकादशी अब भोत रहें से आनंद के साथ करिए नहीं हैं परन्तु एकादशी के उध्यापन में सबसे ज्यादा अगर कुछ जरूरी होता है तो 24 तरहा का नेवेद् MON फिने तरहा का नेवेद्न अब आफ कहोंगे गुरुजी उद्यापन कर। एक दशी का तो उसमें तो फलहार कवुएद्न अल्सेद्न नेवेद्न चाहिए तो फिर ये पुरान के अंतरगत सिकंद पुरान में यह चीज़ लिखी है कि एकाद शी का जब उद्ध्यापन करते हैं, तो चोविस तरह का नेवेद्य बनाकर सिद्ध करते हैं. चोविस तरह का नेवेद्य जान रखलेना, और चोविस जगा रख देता है कि स्विक्रत नहीं है कि चोविस का रहा का ने बेद्ध लखा जागा कि महाराज एका दशी के दिन भगवान पूजन का पूरी तयारी करकर मंडला दिक बनवा कर विद्वान ब्रहमन को बुला कर कर्मकांडी ब्रहमन को बुला कर जो भगवत सेवा में एका दशी का उद्ध्यापन कराए उन ब्रहमन के चरणों को नमन करकर प्रिनाम करकर एका दशी का पूजन करवाईए और उस मंडल की पूजन कराकर हवन दो दशी को कराईए एका दशी को हवन नहीं एका दशी के उद्यापन का जो हवन होता है वो दो दशी को एकांत में रखा हुआ शिवलिंग एकांत में रखे हुई शिवजी की पूजन तीन चीज़े देती है पहला हमारी उम्र बढ़ाती है दूसरा बड़ी बिमारी शरीर में एकांत का शिवलिंग कभी नहीं आने देता और तीसरा हमारे जीवन में कभी वेभव की सत्ता की और लच्मी की कमी नहीं आने देता यह एकांत श्वाद